कुछ लोग डोल की तरह होते हैं शूर तो बहुत मचाते हैं लेकि अंदर से खोख रहे होते हैं और कुछ लोग इतर की तरह होते हैं शांत और चुपचा प्रहकर अपनी फुश्बू चारों और फैलाते हैं अगर किसी का आपसे बात करने का तरीका बदल गया है तो ये बात समझ जाना कि उसका आपसे मतलब निकल गया है मन में कोई भी बात दबा कर मत रखना अपनों से कोई भी राज शुपा कर मत रखना क्योंकि बात बता देने से फैसली होते हैं और बात शुपा कर रखने से फा कि जो इंसान आपके मोन का मतलब नहीं समझ सकता वो आपके शब्दों का भी मतलब नहीं समझ पाईगा परवा मत करो उनकी जो देते हैं ताना जुगा देना कदमों में उन्हें जब आएगा तुम्हारा जमाना जिसकी रगों में खून नहीं जिनून दोड़ता है वही अप कभी चलो हसके चलो कभी हारोगे नहीं ऐसा इरादा बनकर चलो बस कभी खुद पे गमंद मत करना नीबू के रसकी एक बूंद कई लीटर दूद को खराब कर सकती है वैसे ही गमंद और हैंकार अच्छे से अच्छे रिष्टे को भी खराब कर देते हैं इसलिए याद रखें हैंकार और पेट जब दोनों बढ़ जाते हैं तो इनसान चाकर भी किसी को गले नहीं लगा सकता इनसान की जिन्दगी सिर्फ दो चीजे बदल सकती है अच्छी किसमत जा कड़ी महनत लेकिन कड़वा सच तो ये है कि अच्छी किसमत हर किसी की नहीं होती और कड़ी महनत हर किसी से नहीं होती, लोग छोटी-छोटी परिशानियों से जूज रहे हैं, किसी से पढ़ाई करते नहीं बनती, किसी से सुबह उठते नहीं बनता, किसी से खुद को फिट नहीं रखा जाता, किसी का अपनी जुबान पर कंट्रोल नहीं है, कोई समय बर बात किये जा रहा है, तो किसी को हर वक्त नीद आती रहती है ये सारी परिशानियां बहुत छोटी छोटी है मन में ठान लो तो तुम बहुत कुछ कर सकते हो लेकिन जरह सोचो कि अगर आज छोटी छोटी परिशानियों से तुम जीत नहीं पा रहे हैं तो जब जिन्दगी की असली प्रिक्षा होगी तब तुमारा हारना निश्चित हो जाएगा इसलिए अभी से त्यारी शुरू कर दो जिस कामे मन ना लगे उसे करके दिखाओ नीद आये तो सुबे जल्दी उठके दिखाओ अरे अपने उपर इतना तो भरोसा करो अपनी गलती का दोश दूसरे के उपर डाल दो लेकिन ये करने से तुमें क्या मिलेगा कुछ भी नहीं जिन्दगी बर लूजर के लूजर ही रह दाओगे मुझे कमेंट करके ये जरूर बताना कि क्या तुम हमेशा एक लूजर ही बनके रहना चाते हो या तुम में हिम्मत है वो कर दिखाने की यो दूसरे नहीं कर सकते हैं और इस वीडियो में कही गई बातों से अब सैमत है तो इसको शेयर जरूर करना